तम्मिल नाडू के रामेस्वरम में एक करीब परिवार में जन्मा एक लड़का सायद ही कभी सोचा हो की वो बड़ा होकर एक मसहूर वैज्ञानिक और भारत का राश्ट्रुपती बनेगा अबुल पाकीर जैनुला बुदीन अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को रामेस्वरम के तिर्थ अस्तल पंबन द्विप पर एक तम्मिल मुस्लिम परिवार में हुआ था उनके पिता जैनुला बुदीन एक नाओ के मालिक और एक अस्थानिय मस्जिद के इमाम थे हैं उनके पिता के पास एक फेरी थी जो हिंदू तिर्थ यात्रियों को रामेस्वरम और धनुस्खोडी के बीच ले जाती थी अपने परिवार के इंकम को सपोर्ट करने के लिए क्लाम बच्मन में नियूस पेपर भी बेचा करते थे अपने स्कूल के वर्षों में क्लाम के पास ओसत ग्रेट थे लेकिन उन्हें एक उजवल और मेहनाती छात्र के रूप में वर्णित किया गया था जिने सीखने की तिरुवे एक्षा थी स्वाच हाईयर सेकेंडरी स्कूल से एजुकेशन कम्पलीट करने के बाद उन्होंने संट जोसेफ कॉलेज तिरुट चिरापली जॉइन किया जहां उन्होंने 1954 में फिजिक से ग्रेजुएट किया 1955 में मदरास चले गए जहां उन्होंने मदरास इंशिचूट आफ टेकनलोजी से एरोस्पेस इंजिनियरिंग की पढ़ाई की वो फाइटर पैलेट बनने के अपने सपने को हासिल करने से चुक गए क्योंकि उन्होंने क्वालिफायर में 9 अस्थान हासिल किया और भारतिये वायू सेना में केवल 8 अस्थान ही उपलब्द थे उन्होंने Defense Research and Development Services के मेंबर बनने के बाद Defense Research and Development Organization के Aeronautical Development Establishment में एक व heroescraft के रूप में जोईन किया स्थांत्रित कर दिया गया था जहां वे भारत के पहले सेटलाइट लांच वेहिकल SLV-3 के परियोजना निर्देसक बने जिनों ने जुलाई 1980 में रोहनी उपगरव को निकट प्रिथवी के कक्छा में सफलता पुर्वक तैनात किया था 1970 के दसक में क्लाम ने दो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट डेवील और प्रोजेक्ट वेलेंट का भी निर्देसन किया जिसने सफल SLV कारेक्रम की तकनीक से वेलस्टिक मिसाइल विखसित करने की मांग की केंद्रिय मंत्री मंडल की अस्य विक्रिती के बावजूद प्रधान मंत्री इंदरा गांदी ने कलाम के नेतरियोटवे में अपनी विवेका दिन सक्तियों के माध्यम से इन एरोसपेस पर्योजना के लिए गुप्त दन आवन्तित किया क्लाम ने केंद्रिये मंत्री मंडल को इन वरगी कृत एरोस्पेस पर्योजनाओं की वास्त्विक प्रकृती को छिपाने के लिए अभीन भूमिका निवाई Integrated Guided Missile Development Program नामक मिशन के लिए क्लाम को Chief Executive Appoint किया गया इस मिशन के तहट क्लाम ने अगनी एक Intermediate Range Ballistic Missile और प्रिथवी सता से सता पर मार करने वाली Missile सहित कई Missile को विक्सित करने में एक प्रमुक भूमिका निवाई क्लाम ने जुलाई 1992 से दिसंबर 1999 तक प्रधान मंत्री और रक्षा नुसंधान और विकास संगतन के मुख्य वैग्यानिक सलाकार के रूप में कारे किया इस ओधी के दोरान पोकरान 2 परमानु प्रधान भी किये गए जिसमें उन्होंने एक गहन राजनीती और तक्नीकी भूमिका निवाई इस ओधी के दोरान क्लाम की मीडिया कब्रेज ने उन्हें देश का सबसे अच्छा ग्यात परमानु वैग्यानिक बना दिया एपीज अबदुल कलाम से जुड़े कुछ महतपूर्ण बात अगले वीडियो में सेयर करूंगा उमीद है या वीडियो पसंद आये होगी धन्यवाद